दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और सुखी होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं आप लोगों को अगहन बृहस्पतिवार के नियम बताऊंगा, विधि विधान बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही विशेष है अगहन का गुरुवार। वैसे तो पूरे साल भर गुरुवार आते हैं और उसका व्रत का भी फल मिलता है, लेकिन अगहन मास के मार्गशीर्ष माह जो होता है उसे अगहन भी कहते हैं। तो अगहन मास के जो ये चार या पांच गुरुवार आते हैं महीने में, वो बहुत ही विशेष होते हैं। माता लक्ष्मी की जो भी इस गुरुवार में पूजा करते हैं अगहन मास के गुरुवार में, वो कभी गरीब नहीं बनते, उनके घर में कभी गरीबी प्रवेश करती ही नहीं है, अर्थात धन की उन्हें कभी कमी नहीं होती, हमेशा धन धान्य से परिपूर्ण रहते हैं, वो कभी नहीं गरीब बनते। और न केवल इस संसार में, इस संसार में तो वो सुख भोगेंगे ही, सारी धन संपत्ति उनको प्राप्त होगी ही, मृत्यु उपरांत परलोक में भी उनको भरपूर सुख वैभव मिलेगा, स्वर्ग का सुख भोगेंगे और फिर पुनर्जन्म लेके फिर वो सुख ही भोगेंगे। तो इसकी महिमा बहुत ही अपरंपार है, मैं बताने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है। तो इस व्रत को बहुत ही शक्तिशाली, बहुत ही चमत्कारिक और बहुत ही अचूक माना जाता है। अगर धन संपत्ति की आपको कामना है तो ये व्रत अवश्य कीजिए, आपको सफलता अवश्य मिलेगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अब आप लोगों के मन में प्रश्न आ रहा होगा कि ये व्रत को करना कैसे है। तो देखिए, बहुत ही सिंपल है। इसमें गुरुवार के दिन हमको व्रत करना होता है, लेकिन इस व्रत का हम एक दिन पहले से ही तैयारी करते हैं। कहने का मतलब है बुधवार को घर की बहुत अच्छे से सफाई कर लेना है, जैसे दीपावली में करते हैं उसी भांति घर के प्रत्येक कमरों को, एक एक कोने कोने को बहुत अच्छे से साफ सफाई करके शाम के समय गाय के गोबर से आंगन को लीपना है और अच्छी सी रंगोली डाल लेना है। और फिर उस रंगोली के पास से माता के चरण बनाते हुए पूरे अंदर जहाँ पर आपका पूजन कक्ष हो या जहाँ पर आप माता जी की मूर्ति या तस्वीर को स्थापना करेंगे, वहाँ तक उस चरण चिन्ह को या फिर संकली या पत्ती जो भी आप रंगोली बनाते हुए आपको ले जाना है बाहर के आंगन की रंगोली से। ये सारी चीज़ें आप कर लीजिए। उसके बाद आप ब्रह्म मुहूर्त में उठिए। अब ब्रह्म मुहूर्त में तो पूजन का विधान है, चार वक्त होता है ये पूजा, एक ब्रह्म मुहूर्त में, एक दोपहर में और संध्या के समय छः बजे और रात्रि के बारह बजे। अब हर कोई ये चार समय हर किसी के पास उपलब्ध नहीं होता, तो कम से कम तीन समय में तो करना ही चाहिए। कहने का मतलब है ब्रह्म मुहूर्त में, फिर दोपहर में और संध्या के समय। लेकिन कई लोग हैं जो जिनका घर में रहना नहीं हो पाता है, बाहर जॉब करते हैं, तो ऐसे में वो दो वक्त का पूजन कर सकते हैं, एक ब्रह्म मुहूर्त का और एक संध्या का। ठीक है, इतना तो करना ही है। और हाँ, इस पूजन में जो सामग्री है वो क्या है, वो है आंवला, सिंघाड़ा, नारियल का विशेष इसमें पूजन होता है। तो कलश में रखने के लिए कच्चा नारियल, पानी वाला नारियल वो ले आए और केले का पत्ता, आंवले का पत्ता, आम का पत्ता का अच्छा तोरण बना लें। और माता लक्ष्मी का गज लक्ष्मी स्वरूप की पूजा इस में होती है। तो अगर लक्ष्मी की मूर्ति है तो उसके आसपास दो हाथी आप रख सकते हैं, मिट्टी का या लकड़ी का या जिस प्रकार से भी हो, चांदी का अगर आप बनवा सकते हैं तो बहुत अच्छा है। तो उनकी भी माँ लक्ष्मी के साथ पूजा करनी चाहिए, क्योंकि माता के गज लक्ष्मी स्वरूप की ही पूजा इसमें होती है। पर अब ना मिले तो माँ लक्ष्मी की जो मूर्ति है उसकी पूजा भी आप कर सकते हैं। और जितने भी मौसमी फल हैं वो सब ले आएँ, आंवला, सिंघाड़ा, सीताफल, बेर, अमरूद, केला और भी जो फल आप लाना चाहें वो सारे फल होना चाहिए। ठीक है, सुबह स्नान जो करना है वो आंवला और कच्ची हल्दी को अच्छी तरह पीस कर उसका उपटन बना के उससे स्नान करना है, साबुन से स्नान नहीं करना है। वैसे भी किसी भी व्रत में साबुन से स्नान नहीं करना चाहिए। और हो सके तो अगर आपके घर के आसपास नदी हो, सरोवर हो या कुआं बावड़ी हो तो उसमें स्नान करना ज़्यादा अच्छा है। लेकिन अगर ना हो तो घर में भी आप जो भी ताज़ा पानी नल का या बोरिंग का जो पानी होता है उससे आप स्नान कर सकते हैं। और ना हो तो फिर टंकी के पानी से भी आप स्नान करके जाएं, लेकिन साबुन का प्रयोग ना करें। और स्नान करते समय मंत्रोच्चारण करें या देवी देवताओं का नाम ले, हर हर गंगे, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस तरह जो भी आपको अच्छा लगता है मंत्रोच्चारण करके आप स्नान करें, मंत्रोच्चारण करके आप स्नान करें। उसके पश्चात आप जाएं और सबसे पहले कई लोग हैं ब्रह्म मुहूर्त में पूजा का विधान है, पर कई लोग क्या करते हैं, जहाँ पर बहुत जैसे कोई गांव है या कोई कॉलोनी है, वहाँ सभी अगर व्रत करते हैं तो कंपटीशन जैसी होती है कि मैं सबसे पहले उठकर दीप प्रज्वलित करूँगा या करूँगी। कई महिलाएं हैं रात के दो बजे उठकर ही दीप प्रज्वलित कर देती है, वो जो रंगोली बनाई होती है वहाँ। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। रात के दो बजे माता भ्रमण नहीं करती है। ब्रह्म मुहूर्त मतलब देवताओं का जो मुहूर्त है वो ब्रह्म मुहूर्त चार बजे के बाद ही प्रारंभ होता है। तो आप भले तीन बजे उठ जाइए, साढ़े तीन बजे उठ जाइए, अपने जो नित्य क्रम उससे निवृत्त हो जाइए, लेकिन पूजन स्टार्ट चार बजे के बाद ही करना चाहिए। आ, कई लोग हैं बिना नहाए ही उठते हैं और सबसे पहले दिया लगाते हैं, ये बहुत ही गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप पहले शुद्ध हो जाइए अच्छे से और उसके बाद आप दीप प्रज्वलित कीजिए बिल्कुल आंगन के दोनों ओर। और फिर जहाँ जहाँ आपने माता जी के चरण बनाए हैं वहाँ वहाँ पानी छींट कर अक्षत पुष्प से पूजन करते हुए बिल्कुल माता के जहाँ पर स्थापना की वहाँ तक जाइए और वहाँ पे बहुत अच्छे से माता के सारे विधि विधान से पूजा कीजिए। जो जो लगता है अक्षत पुष्प रोली है ना, सब चीज़ें जो जो पूजा के चीज़ें हैं वो सारी चीज़ों से आप पूजा कीजिए और उसके बाद माता जी की आरती कीजिए। और अगर श्री सूक्त या कनक धारा या जो भी आप पाठ करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन जो भी पाठ करें उसे सोलह बार करना का इसमें विधान है। अगर आप सोलह बार नहीं कर सकते हैं कोई पाठ तो माला का जप कर सकते हैं। सोलह बार तो माला जाप कर सकते हैं माता जी का मंत्रोच्चारण करते हुए। माता जी के भी तीन चार मंत्र हैं, कोई सा भी एक मंत्र माता जी का कर सकते हैं। तो इस तरह से पूजा होती है। माता जी को इसमें मीठा नैवेद्य चढ़ाया जाता है। दिन में आप फलाहार ले सकते हैं और रात्रि में भोजन ले सकते हैं, लेकिन वो मीठा होना चाहिए। लेकिन आपका स्वास्थ्य खराब है, आप बीमार हो और लेकिन पूजा की इच्छा है, आप बीमार हो लेकिन फिर भी पूजा करना चाहते हो, तो ऐसी स्थिति में आप सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं। वैसे नमक का बिल्कुल इसमें मनाही है, फिर भी से अगर आपका स्वास्थ्य खराब है तो सेंधा नमक लेकर आप पूजन कर सकते हैं, नहीं तो मीठा भोजन ही करना है इस व्रत में। तो बस इतना ही करना है दोस्तों, कोई बहुत ज़्यादा नियम नहीं है, लेकिन हो सके तो इस महीने में बहुत ही नियम से नियम से रहें, हो सके तो भूमि शयन करें, खान पान बहुत ही सादा शुद्ध सात्विक हो, नॉनवेज तो बिल्कुल नहीं खाना है पूरे महीने भर, लेकिन इसके अलावा बाहर का भी खान पान इस एक महीने नहीं करना है। कहने का मतलब है हम कहीं होटल रेस्टोरेंट का खाना नहीं खाएंगे, कहीं शादी ब्याह इस तरह के घर नहीं जाना है हमको, ठीक है। अगर जाना पड़े भी तो खाना नहीं खाना है, बाहर का बना हुआ, घर का बना हुआ ही शुद्ध भोजन करना है इस एक महीने। तो यही इसके विधि विधान है, बहुत ही सिंपल है।
इसको कर लेने से आप इस जीवन में, अगर आपके घर में धन का बहुत ही अभाव है तो एक बार ये व्रत करके देखिए, कुछ ही समय में, एक वर्ष में ही आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा, इसकी गारंटी है। अगर आप पूरे विधि विधान से इस व्रत को करते हैं तो आपको इसका फल अवश्य मिलेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये सिंपल सी जानकारी थी। अगर कुछ छूट गया होगा आप लोगों को बताने में तो आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, मैं उसका भी आप लोगों को जवाब दूंगा। ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को अगहन बृहस्पतिवार का उद्यापन कैसे करना है उसके बारे में भी आप लोगों को जानकारी दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय माँ लक्ष्मी।